हेलो ये लड़की कौन है?
राधिका।
हम्म ये गुड़िया आई हुई है मेरे घर आजकल। और ये आ गया है मेरा रात का डिनर जो अभी मैं खाने जा रही हूँ। और यहाँ पर चल रहा है टीवी जिसको अब मैं बैठ के मुझे बस इंजॉय करना है और कोई काम नहीं है मेरे पास। और मैं अपने घर आ गई हूँ। चेंज वेंज कर लिया है कपड़ों को मैंने।
तो घर आने के बाद में दीदी ने नीचे से हम लोगों के लिए सब खाना भिजवा दिया था और बहुत ही टेस्टी खाना बनाया था उन्होंने। ये है दाल मखनी और पनीर की सब्ज़ी और आलू गोभी की सब्ज़ी, रोटी।
हम्म,
खा लो नाश्ता।
हम्म। नहा धो लिए। नहा धो के अब चाय नाश्ता कर रहे हैं। ब्रेड मक्खन दिया है मम्मी ने। दीदी ने चाय बना कर दे दी थी अभी ऊपर आकर।
और हॉस्पिटल से आने के बाद में बहुत सारे कपड़े हो गए थे जो हॉस्पिटल के थे तो उन सबको धोना था तो हस्बैंड ने सब बैग खाली किया है और उनमें से जो भी कपड़े थे वो निकाले हैं। तो ये सब आप जो देख रहे हैं सब कपड़े निकाले गए हैं धोने वाले और जो घर में अच्छे कपड़े थे साफ़ धुले हुए उनको कपड़ों को मैं अलग करके रख रही हूँ। मतलब मैं तो यहाँ पे अलग कर दिए हैं और हस्बैंड से बताती जाऊँगी कि ये कपड़े यहाँ रख दीजिए, ऐसे कर दीजिए। तो उन्होंने सब कपड़ों को ईजी में भिगो दिया है और फिर वो अपना उनको धोएँगे खुद ही। तो उनके ऊपर अब काम का बर्डन तो खूब ज़्यादा पड़ ही गया है और मैं उनको यहीं से अपना बैठे बैठे बता रही हूँ कि आप ऐसे कपड़े धो लीजिए, ऐसे कर लीजिए। और जेंट्स लोगों का काम कितना भी आप देखिए, वो तो अपनी पूरी लगन से, शिद्दत से कर रहे हैं काम। बस यही मेरे लिए काफ़ी है कि जैसे भी वो कर ले वो बहुत अच्छा है। अब इस तरीके से उन्होंने अपना कपड़े वगैरह धोए हैं, फिर वॉशिंग मशीन में कपड़े जो धुलने वाले थे उनको रात में फिर उनको भी चलाना है। काफ़ी कुछ काम तो मैं मेड से करवाऊँगी, पर अभी कोई मेड आई नहीं है क्योंकि अर्ली मॉर्निंग में अभी हाँ, उनको पता नहीं है कि मैं आ गई हूँ घर पर। फिर मैंने उनको फ़ोन करके सबको बुलाया था तो उन लोगों ने सब आ गई थी। फिर अपना काम रूटीन में धीरे धीरे आ रहा है। और दीदी भी शाम को फिर चली गई थी, पाँच बजे करीब चली गई थी अपने घर कानपुर में। और फिर लंच, टिफ़िन ये सब आएगा, उसी से हम लोग खाना खाएँगे। और ये है रात का सीन जो हम लोग जिस समय खिचड़ी खा रहे हैं, क्योंकि टिफ़िन वाले को हम लोगों ने फ़ोन किया था रात के टिफ़िन के लिए तो उसने कहा कि मेरी आज तबीयत ठीक नहीं है तो उसने आज टिफ़िन नहीं भेजा तो मम्मी जी ने नीचे खाना बना दिया था खिचड़ी।
तो खिचड़ी के साथ में हस्बैंड ने फिर पापड़ भी सेक दिया था तो फिर हम वही खाना खा रहे हैं, खिचड़ी और ये हरी चटनी है और मैं फिर उसके साथ में पापड़ भी खा रही हूँ। तो खाना वगैरह खाने के बाद में फिर मुझे जैसे अब एक्सरसाइज़ करवानी है, ये सब भी हस्बैंड को काम करना था मेरे मतलब क्योंकि मेरे पैर अपने आप से मूवमेंट नहीं हो पा रहे हैं तो वही मुझे एक्सरसाइज़ करवा रहे हैं, फिजियोथेरेपी जो कहते हैं, वो डॉक्टर ने हम लोगों को जो बताई थी एक्सरसाइज़, वो सब उन्होंने करवाया। फिर मुझे टॉयलेट वगैरह लेके जाना भी सभी इन्हीं के ऊपर है काम तो ये करवा रहे हैं, हर चीज़ ज़िम्मेदारी से कर रहे हैं। तो इनके ऊपर काम तो काफ़ी अच्छा खासा पड़ गया है, पर ये है कि ये हर चीज़ खुशी खुशी कर लेते हैं। इस चीज़ के लिए मैं बहुत लकी हूँ अपने हस्बैंड के लिए कि मतलब ये हर काम बड़े अच्छे से करते हैं और पेशेंट को बहुत अच्छे से संभाल लेते हैं। अगर हर किसी इंसान में जैसे कहते हैं ना गुस्सा है तो फिर खासियत भी है, वही चीज़ है। तो इनमें गुस्सा तो है पर साथ में उनकी ये है कि वो फिर केयरिंग भी बहुत ज़्यादा हैं। तो यहाँ पर ये देखिए मेरी एक्सरसाइज करवा रहे हैं, पैरों में मूवमेंट करवा रहे हैं, क्योंकि सुबेरे भी जब मैं इतनी कमज़ोरी है ना मेरे शरीर में कि उठी थी तो फिर मुझे सुबेरे भी मॉर्निंग में चक्कर आ गया था। तो अभी इस समय बहुत ज़्यादा मैं मतलब अपने आप को संभाल के काम करना पड़ रहा है मुझे। मुझे क्या काम करना पड़ रहा है मतलब हस्बैंड को करना पड़ रहा है, जो भी एक्सरसाइज वो मुझे करवा रहे हैं, जो भी है चीज़ें मतलब इतना पेन है कि मुझे वो अभी बहुत कॉन्शियस रहना है हर चीज़ के लिए। रात में फिर इतना दर्द हो रहा था कि फिर मैंने रात में पानी मांगा हस्बैंड से, गर्म पानी सिकाई के लिए, तो वो भी उन्होंने दिया मुझको। तो फिर उसके बाद में मैं मतलब उठा के मुझे टॉयलेट करवाना, लैट्रिन वगैरह जो भी है फ्रेश करवाने के लिए लेके जाना, हर चीज़ उनके ऊपर ज़िम्मेदारी है। और यहाँ पर ये मेरी फिजियोथेरेपी वाली एक्सरसाइज हो रही हैं। तो चलिए आज का दिन तो इसी तरीके से ख़त्म हो गया। तो डिस्चार्ज के बाद का जो पहला दिन है मेरा, तो अगर आपको मेरा ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। लग रहा है।
हेलो एवरीवन हाँ खाना खा
खाना खा लिया? क्या खाया?
खिचड़ी और चटनी।
हम्म तुमने तो दाल चावल, खिचड़ी तो तुमने चखी है, खिचड़ी तुम खाती ही कहाँ हो?
और दाल चावल भी। हम्म। मैं बता रही हूँ क्या क्या बना था।
हम्म।